Hey guys, this is me Anu Prajapati and welcome back to my YouTube channel A P Education Hub. So आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे the way of the world novel के बारे में, जिसको लिखा है William Congreve ने। अगर इस नॉवल की बात करें तो ये एक रेस्टोरेशन कॉमेडी है, एक रेस्टोरेशन ड्रामा है जो कि 1700 में फर्स्ट टाइम प्रीमियर हुआ था। इसकी जो सेटिंग है वो बेसिकली लंदन की है और इस टाइम तक सोसाइटी में काफ़ी सारे चेंजेस आ चुके थे, जिसके बारे में हम जो आगे एक डिटेल वीडियो डिस्कस करेंगे उसमें मैं आप लोगों को सारे डिटेल्स बताऊंगी। यहाँ पर हम एक बहुत छोटे सिरे से समरी डिस्कस करने वाले हैं। So without any further delay let discuss about the plot summary. So guys देखो, ये स्टोरी स्टार्ट होती है हमारे प्रोटैगनिस्ट एडवर्ड मीराबेल के साथ। जो एडवर्ड मीराबेल होता है, इसका एक विडो लेडी अराबेला लैंग्विश के साथ सीक्रेट अफेयर चल रहा होता है, जिसके बारे में किसी को नहीं पता होता। जो एराबेला होती है उसके फर्स्ट हस्बैंड की डेथ हो जाती है और अब ये एक विडो है। इसके हस्बैंड के जो भी सारी वेल्थ थी अब वो सब इसके पास आ जाती है। लेकिन जो मीराबेल होता है वो बैचलर होता है, उसका सीक्रेट अफेयर चल रहा होता है एराबेला के साथ। तो मीराबेल को डर होता है कि कहीं एराबेला प्रेग्नेंट ना हो जाए और इस डर से वो एराबेला के लिए एक लड़का ढूंढता है, अपनी ही पसंद का एक लड़का ढूंढता है जिसका नाम होता है फेनॉल। वो फेनॉल नाम के एक लड़के से एराबेला की शादी करा देता है इस डर से कि कहीं एराबेला प्रेग्नेंट ना हो जाए और फिर बाद में उसकी शादी कैसे होगी, इसीलिए अराबेला की शादी करा दी है मीराबेल ने फेनॉल के साथ। और अब बेशक से मीराबेल और अराबेला का अफेयर ख़त्म हो चुका है, लेकिन ये दोनों फिर भी बहुत अच्छे दोस्त रहते हैं। तो अब अराबेला की शादी हो गई है फेनॉल के साथ, तो इसीलिए उसे आगे प्ले में मिसेस फेनॉल के नाम से जाना जाता है। और जो मीराबेल होता है अब उसे प्यार होने लग जाता है मिसेस फेनॉल की ही कज़न मिलामेंट से। और जो मिलामेंट होती है वो अपनी आंट मतलब मिसेस फेनॉल की मदर लेडी विशफोर्ट के साथ रहती है। अब जो मीराबेल है वो सोचता है कि अगर उसे मिलामेंट से शादी करनी है तो पहले उसे लेडी विशफोर्ट को इस चीज़ के लिए मनाना पड़ेगा, और इसीलिए वो लेडी विशफोर्ट को फ्लैटर करना, उनकी चमचागिरी करना एक तरीके से शुरू कर देता है। इसी बीच जो लेडी विशफोर्ट होती है उसे गलतफहमी हो जाती है कि जो मीराबेल है वो उससे प्यार करता है। मतलब लेडी विशफोर्ट को लगता है कि मीराबेल लेडी विशफोर्ट से प्यार करता है, लेकिन लेडी विशफोर्ट की एक फ्रेंड होती है मिसेस मारवुड, वो लेडी विशफोर्ट की बेस्ट फ्रेंड होती है और वो मीराबेल के बारे में सब कुछ बता देती है लेडी विशफोर्ट को। वो बता देती है लेडी विशफोर्ट को कि जो मीराबेल है वो तुमसे प्यार नहीं करता है, बल्कि वो तो मिलामेंट से प्यार करता है और इसीलिए वो ये सारी फ्लैटरिंग कर रहा है। हालांकि लेडी विशफोर्ट की इतनी ज़्यादा उम्र है, फिर भी उन्हें ऐसा लगने लग जाता है। तो लेडी विशफोर्ट सोचती है कि अच्छा, मीराबेल मिलामेंट से शादी करना चाहता था, और वो डिसाइड करती है कि वो मीराबेल की मिलामेंट से कभी भी शादी नहीं होने देगी, क्योंकि जो लेडी विशफोर्ट है उसी के पास मिलामेंट के सिक्स थाउजेंड यूरो की एक डाउरी है, मतलब एक सिक्स थाउजेंड यूरो का अमाउंट है लेडी विशफोर्ट के पास मिलामेंट का। और लेडी विशफोर्ट ये सिक्स थाउजेंड यूरो मिलामेंट को तभी देंगी जब मिलामेंट लेडी विशफोर्ट की पसंद के लड़के से शादी करेंगी। एज अ डाउरी वो ये सारा पैसा मिलामेंट को देंगी। तो जो लेडी विशफोर्ट होती हैं उनका सारा प्यार नफ़रत में बदल जाता है और वो बहुत ज़्यादा नफ़रत करने लग जाती है मीराबेल से। तो इसी बीच जो फेनॉल होता है उसका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर स्टार्ट हो जाता है मिसेस मारवुड के साथ। मिसेस मारवुड लेडी विशफोर्ट की वही बेस्ट फ्रेंड है जिसने मीराबेल का सारा सीक्रेट लेडी विशफोर्ट के सामने रिवील किया था कि मीराबेल तुमसे प्यार नहीं करता है, वो तो मिलामेंट से प्यार करता है। वही बेस्ट फ्रेंड है मिसेस मारवुड लेडी विशफोर्ट की, और अब उनका अफेयर स्टार्ट हो गया है फेनॉल के साथ। फेनॉल मिसेस मारवुड को इन्फॉर्म करता है कि उसे अराबेला में कोई इंटरेस्ट नहीं है, उसने तो अराबेला से सिर्फ उसकी वेल्थ और उसके पैसों के लिए शादी की थी, और अगर एक बार उसे अराबेला का पैसा और वेल्थ मिल जाए तो वो उसे छोड़ देगा और मिसेस मारवुड से शादी कर लेगा। लेकिन इस बारे में पता चल जाता है मीराबेल को, और जब मीराबेल एक बार फेनॉल से मिलता है तो वो फेनॉल को इस बारे में बताता है कि मुझे पता है तुम्हारा और मिसेस मारवुड का एक सीक्रेट अफेयर चल रहा है। तो इस बात पर जो फेनॉल होता है उसे बड़ा गुस्सा आता है और वो मीराबेल का दुश्मन बन जाता है। और फेनॉल और मिसेस मारवुड मिलकर डिसाइड करते हैं कि वो मीराबेल को बर्बाद कर देंगे और मीराबेल का कोई भी प्लान सक्सेसफुल नहीं होने देंगे और ना ही मीराबेल की शादी होने देंगे मिलामेंट से। लेकिन इसी बीच जो मिलामेंट थी वो मीराबेल का प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेती है, वो मीराबेल को शादी के लिए हाँ कर देती है। तो इस पर जो फेनॉल होता है वो एक बार के लिए बड़ा खुश भी होता है, क्योंकि वो सोचता है कि वो सिक्स थाउजेंड यूरो जो मिलामेंट को लेडी विशफोर्ट उसकी शादी के टाइम पर देती अब वो नहीं देने पड़ेंगे, क्योंकि मिलामेंट ने लेडी विशफोर्ट की पसंद के लड़के से शादी नहीं करने का डिसाइड किया, बल्कि मिलामेंट ने तो खुद ही अपनी पसंद से एक लड़का शादी के लिए पसंद कर लिया। इसलिए फेनॉल सोचता है कि अब वो लेडी विशफोर्ट को ब्लैकमेल करेगा और फिर फेनॉल लेडी विशफोर्ट को ब्लैकमेल करना स्टार्ट कर देता है कि अपना सारा पैसा, मिलामेंट का जो सिक्स थाउजेंड यूरो वाला पैसा है और साथ ही साथ अराबेला का भी जो सारा पैसा, सारी वेल्थ है वो मुझे दे दो, वरना मैं अराबेला और मीराबेल का जो सीक्रेट अफेयर चल रहा था उसके बारे में पूरे टाउन में सबको बता दूंगा और अराबेला की बदनामी कर दूंगा। तो इस पर जो लेडी विशफोर्ट होती हैं वो बड़ी घबरा जाती हैं, बहुत डर जाती हैं कि मेरी बेटी की बदनामी हो जाएगी। लेकिन वहाँ पर आ जाता है मीराबेल और मीराबेल लेडी विशफोर्ट को बोलता है कि मैं आपको इस चीज़ से बाहर ला सकता हूँ कि मतलब जो फेनॉल आपको ब्लैकमेल कर रहा है मैं उस चीज़ से आपको बाहर ला सकता हूँ। ना तो आपको अपना पैसा और वेल्थ फेनॉल को देनी पड़ेगी और ना ही वो अराबेला की बदनामी कर पाएगा। लेकिन मेरी एक शर्त है कि उसके बाद आप मिलामेंट का हाथ अपनी खुशी से मेरे हाथ में दे दोगे। तो जो लेडी विशफोर्ट होती है वो मीराबेल की बात मान जाती हैं। तो फिर जो मीराबेल होता है वो लेडी विशफोर्ट की हेल्प करना स्टार्ट करता है और वो फेनॉल और मिसेस मारवुड का जो अफेयर था उसे सबके सामने ला देता है, पब्लिक कर देता है उनके अफेयर को। पूरी सोसाइटी को फेनॉल और मिसेस मारवुड के अफेयर के बारे में पता चल जाता है। फिर भी जो फेनॉल होता है वो धमकियां देता है कि मैं अराबेला और मीराबेल का जो अफेयर था उसके बारे में सबको बता दूंगा। तो इस पर लेडी विशफोर्ट सोचती है कि मीराबेल के इस प्लान से तो हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ कि उसने फेनॉल और मिसेस मारवुड का जो अफेयर था उसे पब्लिक कर दिया। लेकिन इसके बाद जो मीराबेल होता है वो एक और काम करता है और वो क्या करता है, वो पूरी सोसाइटी को बता देता है कि अराबेला को स्टार्टिंग से ही अपने हस्बैंड फेनॉल पर विश्वास नहीं था। अराबेला को अपने हस्बैंड पर कहीं ना कहीं डाउट था कि वो उसे धोखा दे सकता है और इसीलिए अराबेला ने सारी जो प्रॉपर्टी थी वो मेरे नाम कर दी थी, मतलब मीराबेल के नाम, अपने फ्रेंड के नाम कर दी थी, क्योंकि अराबेला को लगता था कि कहीं उसका हस्बैंड उसे धोखा ना दे दे। तो यहाँ पर मीराबेल ये सारी चीज़ें रिवील कर देता है और इसी कारण जो फेनॉल था उसे अराबेला के बारे में कुछ भी बोलने का मौका नहीं मिलता, क्योंकि मीराबेल ने पहले ही फेनॉल की एक तरीके से बोलती बंद कर दी उसको गलत दिखाकर। तो अब अगर फेनॉल अराबेला के बारे में कुछ बोलेगा भी तो सोसाइटी उस पर बिलीव ही नहीं करेगी। तो स्टोरी किस तरीके से ख़त्म होती है, जो मीराबेल होता है वो अराबेला की सारी वेल्थ उसे वापस लौटा देता है और मीराबेल और मिलामेंट की लास्ट में शादी भी हो जाती है। सो गाइज़, यहाँ पर मैंने बहुत छोटे तरीके से और कम शब्दों में आपको समरी एक्सप्लेन की है। जिस तरीके से हम हमेशा नोट्स वाइज समरी डिटेल से डिस्कस करते हैं उसकी वीडियो भी मैं अपने चैनल पर बहुत जल्दी अपलोड कर दूंगी, जिसमें हम नोट्स वाइज पूरा introduction to the author, play, list of characters, summary, themes, symbols, her cheese discuss करेंगे। तो उसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके बताएं, कमेंट करके बताएं और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you.